सो, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हम रीड करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में एक चीज़ आप अपने माइंड में रखें, ग्रामर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी ग्रामर बेस्ट है ना तो आपको रीडिंग में प्रॉब्लम नहीं आएगी। ग्रामर के साथ प्लस क्या बेस्ट होना चाहिए, उसे बोलते हैं पैराफ्रेजिंग। बिकॉज ऑफ राइटिंग में बैंड स्कोर लेने के लिए
क्लास ऐसे ही कंटिन्यू चलती रहेगी, बट उससे पहले देखते हैं real exam test and real exam prediction. You can see on your screen. हम हमेशा ही एक बात बोलते हैं कि घर पे बैठकर भी आप ielts कर सकते हो, घर पे बैठकर भी आप बहुत अच्छे बैंड स्कोर ले सकते हो। जस्ट नीड ओनली एक गाइडेंस की है, एक रियल एग्जाम टेस्ट prediction की है। अगर दोनों चांदी मिल जाएं तो कहते हैं ना कि सोने पे सुहागे वाली बात हो जाती है कि हमारा exam clear. So if you need prediction plus PDF, ये एक पेड मटेरियल है, आपको बाय करना होगा। आप हमें whatsapp के ऊपर मैसेज कर सकते हो। whatsapp के ऊपर आपको लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग चारों टेस्ट ही मिल जाएंगे। बैंड स्कोर देखने हो, प्रूफ देखने हो, कहते हैं ना कि पहले प्रूफ जरूरी है जी खुद की सेटिस्फेक्शन के लिए, तो ये देख सकते हो। कुछ स्टूडेंट पंद्रह पंद्रह हज़ार, दस हज़ार, सात हज़ार, छः हज़ार फीस देकर आए हैं, बट उनके बैंड नहीं आए। हमारे पास आए, हमने हंड्रेड परसेंट हेल्प की, गाइडेंस दी, उनको गाइड किया और रिजल्ट आपकी स्क्रीन के ऊपर है, उनका एग्ज़ाम क्रैक हो गया। सो अगर आप भी चाहते हो अच्छा रिजल्ट लेना, आप भी चाहते हो अपना एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करना, तो आप prediction प्लस पीडीएफ लेकर उसके ऊपर हंड्रेड परसेंट फोकस कर सकते हो। So drop me message on whatsapp.
Thank you so much for watching ielts wala India. आज मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ रीडिंग के बारे में, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि रीडिंग में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं जो प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो you can see on your screen, one word की हम रीडिंग सीखेंगे। ध्यान से देखिए इसको, ये वन वर्ड है जो वन वर्ड में बहुत स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है। टू से थ्री क्वेश्चन है मैं सॉल्व आउट करूंगा एंड टू से थ्री क्वेश्चन आपने सॉल्व आउट करने हैं और देन मुझे बताना है कमेंट में कि आपके कितने क्वेश्चन राइट गए और आपको क्या प्रॉब्लम्स आई आपके इस पैसेज में उस चीज़ को समझने के लिए। ये ज़्यादा टफ रीडिंग नहीं है, जस्ट लाइक अभी ट्वेंटी एट का एग्ज़ाम होकर गया है, बहुत डिफिकल्ट रीडिंग थी, बट जो इन द फ्यूचर एग्ज़ाम होने वाले हैं तो उसमें जो रीडिंग का लेवल है ना वो आपको सेम ऐसा देखने को मिलेगा जैसा मैं आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको। सो, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हम रीड करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में एक चीज़ आप अपने माइंड में रखें, ग्रामर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी ग्रामर बेस्ट है ना तो आपको रीडिंग में प्रॉब्लम नहीं आएगी। ग्रामर के साथ प्लस क्या बेस्ट होना चाहिए, उसे बोलते हैं पैराफ्रेजिंग। बिकॉज ऑफ राइटिंग में बैंड स्कोर लेने के लिए, स्पीकिंग में बैंड स्कोर लेने के लिए, रीडिंग में बैंड स्कोर लेने के लिए और लिसनिंग में बैंड स्कोर लेने के लिए पैराफ्रेजिंग ही एक ऐसा वर्ड है जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जिन स्टूडेंट्स को पैराफ्रेजिंग करना आ गया ना भाई, सीरियसली कहता हूँ, नाइन बैंड स्कोर आते हैं। और हम ज़्यादा फोकस हमेशा ग्रामर के ऊपर करवाते हैं स्टूडेंट्स का और पैराफ्रेजिंग के ऊपर, क्योंकि उनको प्रॉब्लम ना आए। अब यहाँ पर आप फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन ही हमारा इससे स्टार्ट होता है। इज़ का मतलब क्या होता है? जब आप कोई चीज़ करने जा रहे हो, do you know about it, मतलब क्या आप इसके बारे में जानते हो, है ना। मतलब हमने क्या किया, ग्रामर है जो डू है उसको वर्ब को फर्स्ट पे लगा दिया, फ्रंट पे लगा दिया। सो यहाँ पर इन्होंने क्या किया, इज इट, क्या सरप्राइजिंग, उसने क्या लिखा, सरप्राइजिंग दैट, क्या ये सरप्राइजिंग है, मतलब कि एक शॉकिंग वे के साथ हम बोलते हैं जब इंसान काफ़ी शॉक्ड होता है, काफ़ी ज़्यादा इंसान कहते हैं ना वरीड होता है बात उस सिचुएशन को लेकर। मान लो उसके साथ कोई हैपनिंग हो रही है, अभी फॉर एग्जांपल दैट हमने कहीं शिमला साइड या मनाली साइड हमने घूमने जाना, टूरिंग करने जाना था, और रस बाद में हमें सडनली हमें पता चलता है, एक सरप्राइजिंग न्यूज़ मिलती है कि आगे पहाड़ गिर चुका है, हम नहीं जा सकते, जहाँ रोड टूट चुके हैं हम नहीं जा सकते, हम काफ़ी वरीड होते हैं उस प्रॉब्लम को लेकर। तो उस time is it surprising that वहाँ पर ये चीज़ लगाई जाती है। अब it is surprising that, I hope अगर आपको समझ में आया ना तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना, मैं आपसे कोई पैसे नहीं ले रहा इस चीज़ को सिखाने के। सरप्राइजिंग दैट, चाहे मैं एक क्वेश्चन समझाऊँ आपको, बट एक ऐसा समझाऊंगा कि आगे वाले पांच कभी भी रॉन्ग नहीं होंगे, ये गारंटी है। तो इन्होंने क्या कहा, इज इट सरप्राइजिंग दैट, चलो यहाँ पर बात खत्म होगी। आगे फिर उसने क्या कहा, there is a dash of teachers, मतलब कि there is a, there is आपको पता है किन चीज़ों का फ्रंट पे लगाया जाता है, most of there are there is वहाँ पर लगाया जाता है जिन जिनका लाइंस का कोई सब्जेक्ट नहीं बन पाता, सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट, आपने ये सुना होगा, देखा भी हो, subject plus verb plus object, इसी के दम के ऊपर हमारे टेंस बनते हैं और टेंस के साथ हमारी लाइनिंग बनती है। ये आपको भी पता होगा अगर आप ielts कर रहे हो, आपने अपनी ग्रामर में सीखा होगा। सो सेम टू सेम जहाँ पर हमें सब्जेक्ट देखने को नहीं मिलता वहाँ पर हम देर आर देर इज का यूज़ करते हैं। और यहाँ पर डैश लगाया गया है और ऑफ टीचर्स कि वहाँ पर एक सरप्राइजिंग है और देयर इज डैश किसकी शॉर्टेज है उसको देखते हैं। तो मे बी मैंने आंसर पहले फाइंड किया था और मैंने ये क्लास में रीडिंग करवाई थी, तो मुझे लगा आपको भी करवाना चाहिए। आज टुडे क्लास में मैंने ये रीडिंग करवाई है और दैट्स वाई मुझे इस चीज़ के बारे में पता है, तो मैंने सोचा कि आपको समझा दूं इन चीज़ों के बारे में। यहाँ पर देखिए सेम हमें वर्ब लगाई गई है, Is it any wonder that, अब देखिए वंडर that, वंडर को सरप्राइजिंग को किसमें चेंज कर दिया गया, एक वंडर में चेंज कर दिया गया। ये भी एक शॉकिंग वाला सिस्टम हो जाता है, सरप्राइजिंग वाला सिस्टम हो जाता है। तो मतलब कि जिनको सिनोनिम पैराफ्रेजिंग पता है तो वो साथ के साथ ही आंसर फाइंड कर लेते हैं। और यहाँ पर देर आर टीचर शॉर्टेज, अब ये मेरा एक आंसर है। अब मुझे आंसर का कैसे पता चला, तो यहाँ पर मुझे आंसर का एक पैराफ्रेजिंग के साथ, एक सिनोनिम वर्ड के साथ मुझे पता चला, क्योंकि यहाँ पर उसने ग्रामर यूज़ करी, देन देर आर उसने मुझे सेकंड टाइम हिंट दिया और इज लगाकर ए लगाकर डैश टीचर की उसने बात की, सरप्राइजिंग को उसने चेंज कर दिया एक वंडर में। तो यहाँ पर is it any wonder that, ठीक है, सरप्राइजिंग आ गया। देर आर टीचर्स कि देर आर, वहाँ पर देर इज लगा था, तो वहाँ पर किसकी सबसे ज़्यादा शॉर्टेज है, टीचर्स की वहाँ पर सबसे ज़्यादा शॉर्टेज है। मतलब कि मेरा जो पहला आंसर है वो मुझे, तो ये हमारा फर्स्ट आंसर आता है। तो इसलिए पैराफ्रेजिंग और वोकैब हमारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे एग्ज़ाम के लिए। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। स्कूल्स डू नॉट हैव, यहाँ पर उसने क्या कहा, schools do not have enough teachers, कि स्कूल के पास कोई ज़्यादा टीचर्स नहीं है, इनफ टीचर्स है ही नहीं है। But what are the reason of this for this, कि इसके जो बिहाइंड है, जो उसके पीछे है, एक क्या रीज़न है। टू बिगिन, चलो आगे चलते हैं, ठीक है। उसने कहा fewer, fewer students are going into, कि कुछ स्टूडेंट्स है वो जाते हैं into dash after finishing class. कहाँ जाते हैं, इनटू आया है मतलब इन आए चाहे इनटू आए, वहाँ पर अगर हमें एक कीवर्ड मिलता है, एक जिसमें कहता है ना कि एक इनसाइड होता है, इनसाइड वो चला जाता है, जैसे इनसाइड या अगर इन दैट वे कि उस वे के ऊपर चल रहे हैं, उस वे के अंदर जा रहे हैं, we are going at home, तो सेम एट इन टू टू जहाँ पर हमें देखने को मिले, मतलब कि वहाँ पर इनसाइड की बात करेगा। मतलब फॉर एग्जाम्पल दैट एक होम है, एक घर है, अब घर के अंदर क्या है, इन टू घर इन, वहाँ पर क्या है, अगर आउटसाइड घर के बाहर क्या है, तो वो उसके लिए वहाँ पर लगाया जाता है। तो टू बिगिन कुछ स्टूडेंट है कहते हैं आफ्टर फिनिशिंग क्लास कहाँ जाते हैं, तो उस चीज़ को हम देखते हैं कि after finishing class students actual में जाते कहाँ हैं। तो नेक्स्ट पैराग्राफ हम रीड करेंगे, वहीं पर शायद हमें उसी पैराग्राफ में अपना आंसर मिल जाए। आगे चलते हैं। आगे उसने क्या कहा कि the press carrier reports schools going on for day weekly simply because they can not recruit enough teacher, कि वो इनफ रिक्रूट नहीं कर पाते इनफ टीचर्स को। But why there is no straight forward answer, कि इसका कोई भी स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर ही नहीं है। फॉर स्टार्ट फीवर स्टूडेंट्स, हमारा कीवर्ड हमें मिल चुका है।
Fewer students हमारा कीवर्ड है आर एंटरिंग, यहाँ teacher training course when they leave school. यह देखो उसने पैराफ्रेजिंग के साथ हमें काम किया, हमारा आंसर हमें मिल चुका है। एक चीज़ देखिए, वहाँ पर उसने बात की, आंसर नहीं है, स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है, इसका कोई आंसर ही नहीं बनता, राइट। तो फॉर ए स्टार्ट उसने टू बिगिन को किस में चेंज कर दिया, यहाँ टू बिगिन विद किस में चेंज कर दिया, यहाँ पर देखिए फॉर ए स्टार्ट, मतलब कि उसने वर्ड्स को घुमा दिया, पैराफ्रेजिंग कर दिया, ठीक है। Fewer students are entering, are entering को उसने किस में चेंज कर दिया, are entering, fewer student are going into, going into, are going into को किस में चेंज कर दिया उसने, आर एंटरिंग। आप प्लीज़ ये कीवर्ड्स वगैरह इसको ध्यान में रखिए, अपनी कॉपी पे चाहे लिख लिए, ठीक है। आर एंट्री को उसने किस में चेंज कर दिया, गोइंग इनटू, ठीक है। और teacher training, teacher training course when they leave school, यह हमारा जो आंसर है वो है teacher training course when they leave school. यहाँ पर क्या लिखा है, when they leave school, but यहाँ पर क्या लिखा है, teacher training after finishing class, मतलब कि क्लास को फिनिश होने के बाद, ठीक है, वो टीचर ट्रेनिंग की लेने जाते हैं। तो वहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर लिखा है आफ्टर फिनिशिंग क्लास। हमें ऐसे गुमराह किया जाता है रीडिंग में, स्टूडेंट कहते हैं सर आंसर ही नहीं पता चलते, भाई ऐसे पता चलते हैं। आफ्टर फिनिशिंग क्लास को उसने किस में चेंज कर दिया, व्हेन दे लीव स्कूल। तो मैं आपको कुछ नहीं दिखा रहा, जो है इसमें आपको वही समझा रहा हूँ, आपको कोशिश कर रहा हूँ कि आपको आंसर समझ में आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पर उसने directly when they leave, sorry when they leave school, और आंसर है टीचर ट्रेनिंग। सो ये हमारा सेकंड का आंसर था। अब चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन का आंसर है but this is not young people fault. यहाँ पर उसने कीवर्ड डायरेक्टली हमें दे दिया है 18 का। 18 के ऊपर चलते हैं तो 18 उसने क्या कहा है कि बट यहाँ पर क्या there, uh, this is not young people fault, कि ये जो नए लोग हैं, नई जनरेशन है, यंग लोग हैं, ये इनका कसूर नहीं है, इनकी प्रॉब्लम नहीं है। The dash of teaching has been under constant attack over the last 10 year. अब 10 ईयर यहाँ पर लिखा है, इसको डेकेड्स भी लिखा हो सकता है क्योंकि डेकेड्स को 10 ईयर बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उसने क्या लिखा है, यहाँ पर उसने एक has been under constant attack over the last 10 year, 10 साल से ये कुछ चल रहा है। अब 10 साल से क्या चल रहा है, 10 साल से ऐसा क्यों नहीं हो रहा, टीचर्स की टीचिंग में क्या प्रॉब्लम आ रही है। द डैश ऑफ, अब दा लगा हुआ है और ऑफ लगा हुआ है, हमारा आंसर ऑफ से पहले और दा के बाद आना चाहिए। Teaching has been under, has been under, तो आगे चला गया attack over the last 10 year, मतलब 10 डेकेड्स के ऊपर ये क्वेश्चन चल रहा है। हमारा फॉल्ट कीवर्ड है, फॉल्ट पीपल का नहीं है, टीचर अटैक और लास्ट 10 ईयर हमारा ये कीवर्ड है। चलो हम पहले कीवर्ड्स को फाइंड करते हैं, देन डिसाइड करेंगे क्या हो रहा है।
यहाँ पर कर रहा है front of the government inspectors are accident begin design have feeding the media consider stream negative information about the teaching, कि मीडिया वगैरह है वो नेगेटिव इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। Establishments in a country, teaching establishment उनकी सही नहीं है, ठीक है। Teacher also come for a lot of flock and politicians, कि टीचर्स भी पॉलिटिशियंस के दबाव के अंदर रहते हैं, पॉलिटिशियन जैसे कहते हैं उनको वैसा करना पड़ता है। And the government wonders why there problem in school, और गवर्नमेंट इसके ऊपर वंडर है कि गौर-, ये प्रॉब्लम्स क्यों हो रही हैं। द गवर्नमेंट समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कंसेप्ट के बारे में। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ तक government obvious contempt for the teaching profession was recently revealed by one of the most powerful people in government when she referred to school as bog standard heinous, hardly the short commitment to inspire parents for parents or careers advisors seeking to direct young people the future. यहाँ पर उसने क्या बात करी है कि एक्चुअल में would you want to spend your working life in dead end profession, the government does not seem to want you to either. तो यहाँ पर इस पैराग्राफ में क्या बात कर रहा है, गवर्नमेंट है, एक कॉन्सेप्ट है टीचिंग का। रिसेंटली वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल पीपल है गवर्नमेंट का, शी रेफर टू स्कूल, उसने स्कूल्स के ऊपर ज़्यादा फोकस करना स्टार्ट किया है एंड हार्डली शॉर्ट कमिटमेंट की है पेरेंट्स के साथ, उनके करियर के साथ, कि यंग पीपल का फ्यूचर के ऊपर डिपेंड करता है। You would want to spend your working life in dead profession, the government does not seem want to you इधर। अब वहाँ पर क्वेश्चन की क्या बात है, यहाँ पर उसने क्लियर कर दिया कि यंग पीपल का फॉल्ट नहीं है, बट यहाँ पर क्या हो रहा है, the dash of teaching has been under conduct attack over the last 10 year. मतलब कि द प्रोफेशन ऑफ टीचिंग, जो टीचिंग का प्रोफेशन है, आप पूरा पैराग्राफ रीड करोगे ना तभी आपको गेस वर्क मिलेगा, नहीं तो आपको टोटली पैराग्राफ में इसका कोई भी कीवर्ड नहीं मिलने वाला। आप यहाँ पर रीड करोगे इसको तो तभी जाकर आपको एक वर्ड समझ आएगा कि किसके दा की बात कर रहा है। यंग पीपल की कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनका फ्यूचर है दा पे लगा हुआ है, बट एक is a dead end profession, profession है जो वो दा पर लगा है टीचिंग लाइन का। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आता है वो आता है प्रोफेशन, ठीक है, 18 का। यहाँ पर मैं लोकेशन भूल गया था कहाँ पर था। तो government lack of respect for the profession is dash, कि गवर्नमेंट की जो रिस्पेक्ट वगैरह है वो कम है, किसको, किसको लेकर कम है, एक प्रोफेशन को लेकर। कौन सा प्रोफेशन है, येस और नो, इसका आंसर येस और नो में आपने देना है। अब 19 का और 20, 21, 22 आपने आंसर फाइंड करने हैं, ये तीनों चा-, 20, 21 और 22 ये आपने आंसर फाइंड करने हैं, और ये आंसर आपको कहाँ पर मिलेंगे ये मैं आपको बता देता हूँ।
आपको ये आंसर इन्हीं पैराग्राफ में से एक में मिलेंगे। आपको जस्ट आंसर जो है वो ओनली 19 और 20। आपने कौन से आंसर फाइंड करने हैं? आपने आंसर फाइंड करने हैं 20, ध्यान से देखिए, 20 आंसर आपने फाइंड करना है, 20, 21 एंड 22, ये तीनों आंसर आपने फाइंड करने हैं। कौन कौन से करने हैं? 22, 21 एंड 20, ये तीनों आपको मिलेंगे इस पैराग्राफ में। इन टू पैराग्राफ में आपको ये आंसर मिलेंगे और आंसर फाइंड कर कर आप मुझे कमेंट में बताएं कि आपका आंसर क्या है। मैं आपको बताऊंगा, अगर आपका आंसर राइट है तो बताऊंगा, अगर आपका आंसर रॉन्ग है तो बताऊंगा। ये तीनों आंसर आपने फाइंड करने हैं, ठीक है जी। और कमेंट में मुझे बताएं। पढ़ाई लिखाई में, पढ़ने में, लिखने में, बोलने में मेरे से भी गलती हो सकती है, कोई मैं बड़ा भगवान नहीं हूँ या कोई बड़ा आदमी नहीं हूँ। आप जैसा एक स्टूडेंट हूँ, आप जैसा एक टीचर हूँ, आप जैसा एक इंसान हूँ, तो मेरी गलती फलती माफ़ करें एंड भगवान करे आपका अच्छा स्कोर आए।